दोस्तों, राजस्थान ने लखनऊ को सात विकेट से हराया, सैमसन और जुरेल ने जड़े नाबाद अर्धशतक। दोस्तों, राजस्थान रॉयल्स ने शानदार प्रदर्शन जारी रखते हुए लखनऊ सुपर जायंट्स को एकतरफा अंदाज में हराया। राजस्थान की नौ मैचों में यह आठवीं जीत है और वह अंक तालिका में शीर्ष पर बनी हुई है। इसी के साथ राजस्थान ने प्लेऑफ के लिए अपना दावा बेहद मजबूत कर लिया है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको इस मैच का पूरा हाइलाइट्स दिखाएंगे, तो अंत तक बने रहे। लेकिन दोस्तों, अगर आपको थोंगा से भी वीडियो पसंद आए तो वीडियो के लिए एक लाइक बनता है। दोस्तों, लखनऊ की पारी शुरू हो चुकी थी और ओपनिंग में क्लिंटन डिकाक के साथ केएल राहुल मैदान पर मौजूद थे। दोस्तों, तेज गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट ने क्विंटन डिकॉक को आउट कर लखनऊ को पहला झटका दिया था। डिकॉक ने बोल्ट की शुरुआती दो गेंदों पर चौका जड़ा, लेकिन तीसरी गेंद पर बोल्ट ने डिकॉक की गिल्लियां बिखेर दी। डिकॉक तीन गेंदों पर आठ रन बनाकर आउट हुए। और दोस्तों, तेज गेंदबाज संदीप शर्मा ने मार्कस स्टोइनिस को बोल्ड कर राजस्थान को दूसरी सफलता दिलाई। क्विंटन डिकॉक के आउट होने के बाद क्रीज पर उतरे स्टोइनिस इस मैच में प्रभावी प्रदर्शन नहीं कर सके और संदीप ने उन्हें खाता खोले बिना पवेलियन लौटाया। लखनऊ की शुरुआत इस मैच में अच्छी नहीं रही थी और टीम ने 11 रन के स्कोर पर दो विकेट गंवा दिए थे। फिलहाल कप्तान केएल राहुल के साथ दीपक हुड्डा क्रीज पर मौजूद थे। कप्तान केएल राहुल ने शुरुआती झटकों से उबारते हुए लखनऊ को संभाला। राहुल का साथ दीपक हुड्डा ने बखूबी दिया। दोनों बल्लेबाजों की अच्छी बल्लेबाजी की मदद से पावरप्ले खत्म होने के बाद दो विकेट पर छियालीस रन बनाए। राहुल 19 गेंदों पर 20 रन और दीपक हुड्डा 10 गेंदों पर 18 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। दोस्तों, कप्तान केएल राहुल और दीपक हुड्डा के बीच राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ तीसरे विकेट के लिए अर्धशतकीय साझेदारी पूरी हो चुकी थी। इन दोनों बल्लेबाजों की अच्छी बल्लेबाजी की मदद से लखनऊ ने सात ओवर की समाप्ति तक दो विकेट पर पचहत्तर रन बना लिए थे। राहुल 28 गेंदों पर 45 रन और दीपक हुड्डा 21 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। राहुल ने इस तरह आईपीएल में ओपनर के तौर पर 4000 रन भी पूरे कर लिए थे। और दोस्तों, लखनऊ के कप्तान केएल राहुल ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ अर्धशतक जड़ा। उन्होंने दीपक हुड्डा के साथ मिलकर टीम को शुरुआती झटकों से उबारा और मुश्किल समय में एक बार फिर टीम के लिए उपयोगी पारी खेली। कप्तान केएल राहुल के बाद दीपक हुड्डा ने भी राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ पचासा जड़ दिया था। इन दोनों बल्लेबाजों के बीच तीसरे विकेट के लिए सौ रनों की साझेदारी भी पूरी हो चुकी थी। दोस्तों, ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने दीपक हुड्डा को आउट कर राजस्थान को तीसरी सफलता दिलाई थी। दीपक हुड्डा ने केएल राहुल के साथ मिलकर शानदार साझेदारी निभाई और अर्धशतक भी पूरा किया था। दोनों बल्लेबाजों ने तीसरे विकेट के लिए शतकीय साझेदारी भी पूरी की, लेकिन अश्विन ने इस पार्टनरशिप का अंत किया।
दीपक हुड्डा 31 गेंदों पर 50 रन बनाकर आउट हुए। लखनऊ सुपर जायंट्स ने शुरुआती झटकों से उबरते हुए 15 ओवर की समाप्ति के बाद तीन विकेट पर 150 रन पूरे कर लिए थे। कप्तान के राहुल 43 गेंदों पर इकहत्तर रन और निकोलस पूरन 11 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। इससे पहले दीपक हुड्डा और के राहुल ने तीसरे विकेट के लिए शतकीय साझेदारी निभाई और दीपक ने अर्धशतक जड़ा, लेकिन अश्विन ने हुड्डा को आउट कर इस साझेदारी को तोड़ दिया था। संदीप शर्मा ने शानदार गेंदबाजी करते हुए निकोलस पूरन को आउट कर राजस्थान को चौथी सफलता दिलाई। संदीप ने सोलहवें ओवर की पहली गेंद पर निकोलस पूरन को कैच आउट कराया। पूरन 11 गेंदों पर 11 रन बनाकर आउट हुए। क्रीज पर फ़िलहाल कप्तान के राहुल के साथ आयुष बदोनी मौजूद थे। तेज गेंदबाज आवेश खान ने लखनऊ के कप्तान के राहुल की अर्धशतकीय पारी का अंत किया। शतक की ओर बढ़ रहे राहुल कैच थमा बैठे और उन्हें पवेलियन लौटना पड़ा। राहुल 48 गेंदों पर छिहत्तर रन बनाकर पवेलियन लौटे। लखनऊ ने इस तरह फ़िलहाल पाँच विकेट पर एक सौ चौहत्तर रन बना लिए थे। लखनऊ सुपर जायंट्स ने कप्तान के राहुल छिहत्तर और दीपक हुड्डा के 50 रनों की बदौलत राजस्थान रॉयल्स के सामने एक सौ सत्तानवे रनों का लक्ष्य रखा। टॉस गंवाकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी लखनऊ ने राहुल और दीपक हुड्डा के बीच तीसरे विकेट के लिए हुई शतकीय साझेदारी के दम पर 20 ओवर में पाँच विकेट पर एक सौ छियानवे रन बनाए। राजस्थान के लिए संदीप शर्मा ने दो विकेट झटके और इस मैच में वह अपनी टीम के लिए सबसे सफल गेंदबाज साबित हुए। राजस्थान को ट्रेंट बोल्ट और संदीप शर्मा ने शुरुआती सफलताएँ दिलाई थी। बोल्ट ने पहले ही ओवर की तीसरी गेंद पर क्विंटन डिकॉक को बोल्ड किया। इसके बाद संदीप ने पिछले मैच के शतकधारी मार्कस स्टोइनिस को खाता खोले बिना पवेलियन भेजकर लखनऊ की पारी लड़खड़ा दी। हालाँकि कप्तान के राहुल ने दीपक हुड्डा के साथ मिलकर पारी को संभाला और दोनों बल्लेबाजों ने ज़िम्मेदारी से खेलते हुए तीसरे विकेट के लिए 115 रनों की साझेदारी की। लखनऊ के लिए इस मैच की यह सबसे बड़ी साझेदारी रही जिसने टीम को मुश्किल से उबारा। पहले राहुल ने अर्धशतक जड़ा और इसके कुछ समय बाद दीपक हुड्डा ने भी 30 गेंदों पर अपना पचासा पूरा किया। हालाँकि रविचंद्रन अश्विन ने हुड्डा को आउट कर इस साझेदारी का अंत किया। इसके बाद संदीप ने निकोलस पूरन 11 और आवेश खान ने राहुल को आउट कर राजस्थान की वापसी कराई। लखनऊ ने 200 रन का आंकड़ा पूरा करने की तमाम कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो सकी। आयुष बदोनी तेरह गेंदों पर 18 रन और कृणाल पांड्या 11 गेंदों पर 15 रन बनाकर पवेलियन लौटे थे। दोस्तों, राजस्थान की पारी शुरू हो चुकी थी और यशस्वी जायसवाल के साथ जोस बटलर पारी का आगाज़ करने उतरे। लखनऊ के लिए मैट हेनरी गेंदबाजी की शुरुआत करने आए। दोस्तों, यशस्वी जायसवाल और जोस बटलर की सलामी जोड़ी ने राजस्थान को अच्छी शुरुआत दिलाई थी। राजस्थान ने तीन ओवर की समाप्ति तक बिना किसी नुकसान के 28 रन बना लिए थे। यशस्वी 18 रन और बटलर 9 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। तेज गेंदबाज यश ठाकुर ने जोस बटलर को आउट कर राजस्थान को पहला झटका दिया।
बटलर 18 गेंदों पर 34 रन बनाकर आउट हुए। बटलर ने यशस्वी के साथ मिलकर पहले विकेट के लिए 60 रनों की साझेदारी की और टीम को मजबूत शुरुआत दिलाई। हालांकि यश ठाकुर पावरप्ले में लखनऊ को पहली सफलता दिलाने में सफल रहे। राजस्थान ने पावरप्ले समाप्त होने के बाद एक विकेट पर 60 रन बनाया था। यशस्वी 17 गेंदों पर 24 रन बनाकर खेल रहे हैं और उनका साथ देने क्रीज पर कप्तान संजू सैमसन उतरे थे। दोस्तों, पावरप्ले खत्म होने के बाद राजस्थान को दूसरा झटका लगा था। यशस्वी जायसवाल भी अपना विकेट गंवा बैठे थे। यशस्वी 18 गेंदों पर 24 रन बनाकर आउट हुए। सातवां ओवर डालने आए मार्कस स्टोइनिस ने पहली ही गेंद पर यशस्वी को आउट किया। राजस्थान ने रियान पराग को इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर उतारा था। उनके साथ कप्तान संजू सैमसन क्रीज पर मौजूद थे। दोस्तों, स्पिनर अमित मिश्रा ने इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर उतरे रियान पराग को आउट कर राजस्थान को तीसरा झटका दिया था। पराग 11 गेंदों पर 14 रन बनाकर आउट हुए। अच्छी शुरुआत के बाद लखनऊ ने राजस्थान की पारी लड़खड़ा दी थी। दोस्तों, कप्तान संजू सैमसन ने राजस्थान को झटकों से उबारा। राजस्थान ने 13 ओवर की समाप्ति तक पांच विकेट पर 115 रन बना लिए थे। सैमसन 15 गेंदों पर 22 रन बनाकर खेल रहे थे, जबकि ध्रुव जुरेल 16 गेंदों पर 17 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। कप्तान संजू सैमसन और ध्रुव जुरेल ने शानदार बल्लेबाजी कर राजस्थान को मुसीबत से उबारा। दोनों बल्लेबाजी की बेहतरीन साझेदारी के दम पर राजस्थान ने 16 ओवर की समाप्ति के बाद तीन विकेट पर 160 रन बना लिए थे। सैमसन 44 रन और जुरेल 40 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। सोलहवें ओवर में इस मैच का अपना पहला ओवर डालने आए रवि बिश्नोई महंगे साबित हुए और सैमसन तथा जुरेल ने उनके इस ओवर से 16 रन निकाले। राजस्थान को अब जीत के लिए 24 गेंदों पर सैंतीस रनों की जरूरत थी। दोस्तों, राजस्थान के कप्तान संजू सैमसन और ध्रुव जुरेल ने शानदार प्रदर्शन करते अर्धशतक जड़े। पहले सैमसन ने छक्के के साथ अपना पचासा पूरा किया और फिर जुरेल ने भी अर्धशतक पूरा किया। इन दोनों बल्लेबाजों के बीच चौथे विकेट के लिए शतकीय साझेदारी भी पूरी हो चुकी थी। राजस्थान को अब जीत के लिए 12 गेंदों पर 11 रन बनाने थे। कप्तान संजू सैमसन और ध्रुव जुरेल की शानदार नाबाद अर्धशतकीय पारी खेल के दम पर राजस्थान रॉयल्स ने लखनऊ सुपर जायंट्स को सात विकेट से हराया। राजस्थान की यह नौ मैचों में आठवीं जीत है। लखनऊ ने पहले बल्लेबाजी करते हुए कप्तान केएल राहुल और दीपक हुड्डा के अर्धशतकों से 20 ओवर में पांच विकेट पर एक सौ छियानवे रन का स्कोर खड़ा किया था। जवाब में राजस्थान ने सैमसन और जुरेल के बीच चौथे विकेट के लिए हुई शतकीय साझेदारी से एक ओवर शेष रहते तीन विकेट पर एक सौ निन्यानवे रन बनाकर जीत दर्ज की। इस जीत के साथ ही राजस्थान की टीम प्लेऑफ के काफी करीब पहुंच गई है। राजस्थान नौ मैचों में आठ जीत और एक हार के साथ सोलह अंक लेकर शीर्ष पर बनी हुई है, जबकि मुकाबला हारने के बाद केएल राहुल की अगुवाई वाली टीम पांच जीत के साथ चौथे स्थान पर है। जय हिंद, जय भारत।